नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका बहुत स्वागत है। आज हम चर्चा करने जा रहे हैं बिहार के हाल ही में आए जाति सर्वे का, caste census का। इसमें बहुत विवाद चल रहे हैं, पॉलिटिकल विवाद चल रहे हैं, लेकिन समाज में भी हो ना हो इस पे एक ना एक दिन चर्चा होगी और वो दिन ज़्यादा दूर नहीं लगता है। इस पे चर्चा करने के लिए हमारे साथ आज जुड़े हैं मनोज कुमार झा, जो सांसद हैं, आरजेडी के हैं और उन्होंने काफ़ी करीबी से इस सर्वे को और जाति के विषयों को अध्ययन किया है। आइए उनसे बात करते हैं। मनोज कुमार झा जी, बहुत स्वागत है आपका न्यूज़ क्लिक में। सबसे पहले बताइए कि जाति धर्म को काटती है, क्या इसीलिए ये census कराया गया है बिहार में?
नहीं, मैं समझता हूँ कि इस तरह की अवधारणा से अगर हम वंचित बहुजन समाज की अवस्थिति के बारे में जो कोई आंकड़ा आता है, अगर इस तरह की चीज़ों से हम उसका विश्लेषण करेंगे तो ये नाइंसाफ़ी होगी उन आंकड़ों के साथ। और वो डेड आंकड़े नहीं हैं, जिंदा लोगों का जिंदा दस्तावेज है। और जिंदा दस्तावेज अपनी कहानी अब खुद कहेगा, अपने सरोकार खुद बोलेगा। तो मैं नहीं चाहता हूँ इस विश्लेषण में, हालांकि आपके प्रश्न के जवाब में एक मैं बात ज़रूर कहूँ, क्योंकि प्रधानमंत्री जी को सुन रहा था, वो स्पिन देने की कोशिश कर रहे थे। क्या हिंदू समाज को प्रगतिशील होना चाहिए या प्रतिगामी होना चाहिए?
जी।
क्या हिंदू समाज को इस बात की चिंता ना हो कि सीवर में उतर के मरने वाले की जाति क्यों नहीं बदलती है? क्या हिंदू समाज को रोहित वेमुला ग्राह्य है कि रोहित वेमुला संस्थानों में आत्महत्या करता रहे? क्या हिंदू समाज को अपने व्यापक बहुजन की चिंता न हो कि विश्वविद्यालयों में वो दिख नहीं रहे हैं, उन्हें नॉन फॉर्म सूटेबल कह दिया जाता है? तो मैं समझता हूं कि अगर प्रधानमंत्री जी भी गौर से चिंतन करें और बीजेपी के लोग, तो शायद उनको इन आंकड़ों को गले लगाना चाहिए, इनका स्वागत करना चाहिए।
एक समय ऐसा भी था जब बीजेपी के लीडर भी थे उस डेलीगेशन में जो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास आए और जिन्होंने कहा कि ऐसी एक जनगणना होनी चाहिए, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट नहीं चाहती थी कि जातिगत किसी भी तरह का census किया जाए। तो फिर अब जब सर्वे आ गया है तो क्या ये सिर्फ बिहार तक सीमित रहेगा? आप पॉलिटिकली भी इसको देखिए।
मैं एक बात आपसे स्पष्ट तौर पे कहूं कि थोड़ा मैं पीछे ले जाना चाहता हूं। उन्नीस सौ इकतीस के बाद इस देश में जातिगत जनगणना नहीं हुई।
जी।
इकतीस के बाद, विभाजन के बाद क्रमशः पाकिस्तान और बांग्लादेश भी बना। इकतीस के बाद कई सारी चीज़ें हुई समाज के स्तर पर, लेकिन हमारे पास आंकड़े पुराने ही रहे। मंडल कमीशन को उन्हीं आंकड़ों को पर वैज्ञानिक विश्लेषण करना पड़ा।
जी।
तब से ये आवाज़ उठी थी। 2010-11 में जब हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू जी, मुलायम सिंह जी, शरद यादव जी, तो गोपीनाथ मुंडे की भी सहमति थी कि ये होना चाहिए।
जी। जी।
तो एससीसीसी डेटा जनरेट हुआ, तब तक नरेंद्र मोदी जी की सरकार आ गई चौदह में।
जी।
और जब जब हमने सवाल पूछा तो कहा कि डेटा करप्ट हो गया, डेटा करप्ट हो गया। अब करप्शन कहाँ है हम भली भांति समझते हैं, करप्शन डेटा में नहीं है, डेटा के ट्रीटमेंट में नहीं है। उसके बाद मैं थोड़ा दस बरस आगे लाता हूँ, ग्यारह वर्ष, बाईस के जून में तब नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी जी ने इसको पुरजोर तरीके से उठाया, आलेख लिखे, इस पर बात की, फिर नीतीश जी से मिले। नीतीश जी के मुख्यमंत्री थे, ये नेता प्रतिपक्ष थे, लेकिन दोनों के बीच में गहन चिंतन हुआ इस पर।
जी।
उसके बाद विधानमंडल में चीजें आई, प्रतिनिधिमंडल दिल्ली आया, प्रधानमंत्री जी ने चुप्पी साधे रखी और चुप्पी इनकार कर दियो तक थी। फिर बिहार सरकार ने अपने संसाधनों से करवाया, उसमें भी कितनी रुकावट, आप सही कही, आप, आपने सही कहा कि बीजेपी के लोग भी थे साथ में। मैं एक मीटिंग में था, वहां भी बीजेपी के लोगों ने कोई सलाह नहीं दी, वो थोड़ा असहज थे, पता नहीं क्यों। तब सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता आते हैं सुप्रीम कोर्ट में जब ये मामला पहुंचा, और एक का पैराग्राफ फाइव है उस पहले एफिडेविट का, जो ये साफ तौर पे कहता है कि राज्य जनगणना या उससे मिलती जुलती कोई भी क्रिया नहीं कर सकता, यानी कि आप ये कास्ट सर्वे नहीं कर सकते।
जी।
अप्रोर हुआ नीतीश जी के मुख्यमंत्री जी के तरफ से, उप मुख्यमंत्री जी की तरफ से।
जी।
तो शाम में दूसरा एफिडेविट सेम डे 28 अगस्त, ये 28 अगस्त को आया कि वो पैराग्राफ गलती से चला गया था।
जी।
ऐसा होता है क्या? गलतियां यहां से होती है ना, आपके मानस से होती हैं। तो मैं कह रहा हूं कि तमाम रुकावटों के बावजूद अगर ये सर्वे डेटा आया है बिहार का, तो ये हकीकत है, इस हकीकत को स्वीकारिए।
हम्म हम्म।
इसी के आधार पर अब नीतियां बने, इसी के आधार पर आपकी नीयत में बदलाव हो, तभी मैं समझता हूं कि ये एक, एक इन आंकड़ों के प्रति एक सही समझ वाली बात होगी।
एक विचित्र चीज़ और हो रही है कि सारे पत्रकार जो भी लिख रहे हैं इसके बारे में, जो मतलब सामाजिक सोच रखते हैं वो भी जो लिख रहे हैं, वो कह रहे हैं कि अब देखिए ऐसा ऐसा स्थिति आएगा कि 50% के ऊपर जाना पड़ेगा, आरक्षण की जो कट ऑफ है वो बढ़ेगी। लेकिन ये कहीं ना कहीं गलत नहीं है क्योंकि 10% ईडब्ल्यूएस ऑलरेडी हो, हो चुका है।
देखिए, मैं कह रहा हूं कि जो लोग भी ये बोल रहे हैं, मैं मीडिया के साथियों को सुन रहा था, पचास परसेंट का सीलिंग तो टूट चुका है।
वही तो।
सुप्रीम कोर्ट ने यहां तक कहा अपने ऑब्जर्वेशन में, ईडब्ल्यूएस पे जब हाल के दिनों में बात हो रही थी, तो उन्होंने कहा कि इंदिरा साहनी या बालाजी जजमेंट के आधार पर जो सीलिंग थी, it is no more sacrosanct, यानी ये खत्म हो चुकी है।
ji.
तब अगर हम आबादी के अनुरूप हिस्सेदारी तय करने के हिसाब से अगर नहीं करेंगे।
हम्म।
एक और बात मैं कहता हूं, कई मीडिया के साथी कहते हैं कि समाज में हिंसा होगी, कोई हिंसा नहीं होगी। नब्बे में क्या होता है ना कि ये टलकॉट पार्सन्स का कहना था कि एक संतुलन बिगड़ता है थोड़े दिन के लिए, एक बेहतर संतुलन हासिल होता है, समाज एक बेहतर संतुलन को प्राप्त करता है।
जी।
और ये बाइनरी भी मैं देख रहा हूँ, मीडिया के एक साथी कह रहे हैं, कुछ साथी कह रहे हैं कि फलाने के साथ अन्याय होगा तो उसके साथ अन्याय होगा। सिविल राइट्स मूवमेंट को देखिए या तमाम दुनिया में जो समतामूलक समाज के आंदोलन हुए हैं, वो न्याय अगर सुनिश्चित करते हैं हाशिए के समूहों को, तो उसका मतलब बाइनरी में अन्याय नहीं होता है किसी के साथ।
हम्म।
ये न्याय अन्याय की बाइनरी ये वो लोग चला रहे हैं जो इस जिन जो इन आंकड़ों को संवेदनशीलता के साथ न समझ पा रहे हैं, न आत्मसात कर पा रहे हैं।
यानी कि उनको लगता है कि किसी से कुछ लिया जा रहा है और फिर किसी को दिया जा रहा है।
बिल्कुल नहीं। मैं एक पैराफ्रेज कर रहा हूं मार्टिन लूथर किंग को। उन्होंने कहा था कि इतिहास में ऐसे क्षण आते हैं जब आपको क्या लोगों को अच्छा लगेगा वो नहीं बोलना है, क्या लोग सुनना पसंद करेंगे वो नहीं बोलना है, आपको वो बोलना है जो आपका कॉन्शियंस के है और जो न्याय की अवधारणा, जो लाइट आपको दिखाती है। मैं समझता हूं कि आज ये एक भूमिका हमारी सबकी होनी चाहिए। जो प्रिविलेज्ड कम्युनिटी के लोग हैं वो अपने प्रिविलेज को सवाल करें, और एक बार आप उस सवाल करना शुरू कर दीजिएगा ना, तो ये जो खाई है प्रिविलेज्ड और ऑप्रेस्ड के बीच की, वो खत्म होगी और हम एक बेहतर समावेशी समाज की ओर अग्रसर होंगे।
इसका लेकिन पॉलिटिकल इम्पैक्ट भी होगा, उसके बारे में भी थोड़ा बात करिए।
देखिए, मैं इस पर पॉलिटिकली मैं बोलना नहीं चाहता था, लेकिन मैंने शुरू में जो कहा कि जो लोग समझते हैं कि धर्म धर्मांधता की धुंधली चादर से इन सवालों को, मौलिक सवाल है ये प्रतिनिधित्व के, सीवर डेथ्स के, नॉन रिप्रेजेंटेशन के, इसको आप ढक नहीं सकते। हिंदू, अगर आपको हिंदुओं का ही बेहतर समाज बनाना तो उसको आगे दिखाइए, उसको उल्टे पांव की यात्रा ना कराइए। बीते वर्षों में हम उल्टे पांव की यात्रा पर निकल चुके हैं। उल्टे पांव की यात्रा में पीछे कुछ दिखता नहीं है, आप खाई में गिर जाते हैं। पूरे हिंदू समाज को उससे बचाना है।
कहीं ना कहीं जब हम अपनी जाति के बारे में कॉन्शियस होते हैं तो वो भी एक तरह से फ्रीज होती है आइडेंटिटी हमारे अंदर, वो एक एक बन जाता है कि हाँ हम ये हैं वो हैं। जबकि आ, मतलब ये क्रिटिसिज्म भी आता है कि जाति सर्वे क्यों ना हो। आप मानते हैं इसको?
देखिए, मेरा मानना है, मैं हमेशा कहता हूं कि आइडेंटिटी के मल्टीपल लेयर्स होते हैं, सिंगुलर आइडेंटिटी नहीं होती है।
बिल्कुल।
आपकी identity, gender, your political social background, your family background, your educational background.
ji. ji.
एक मुझको याद आता, मैंने अपनी पीएचडी में इस्तेमाल किया था कि आइडेंटिटी के दो कंपोनेंट होते हैं, belonging identity and achieved identity. तो ये बिलोंगिंग आइडेंटिटी, अचीव्ड आइडेंटिटी के बीच में संवाद आवश्यक है। कई दफा क्या होता है ना कि हमें बहुत सारी चीजें बिलोंगिंग की वजह से अचीवमेंट में आसानी होती है,
यानी आप जहाँ पैदा हो गए उसके फायदे नुकसान,
हाँ, उसे उसके फायदे, फायदे खास करके प्रिविलेज्ड कम्युनिटी में मैं कह रहा हूं, और यही नुकसान उनको होता है जो वंचित समाज से आते हैं।
जी।
तो इसको तभी बेहतर बनाया जा सकता है जब हम आइडेंटिटी के मल्टीपल लेयर्स के बीच में इनर कॉन्वर्सेशन भी करें और दूसरी आइडेंटिटी के साथ। इसलिए मैंने कहा, कल भी कहा था कि प्रधानमंत्री जी या तमाम वो लोग जिनको इन आंकड़ों से दिक्कत हो रही है, वो इन आंकड़ों के साथ संवाद करें।
जी।
ये आंकड़े बोल रहे हैं, इनको सुनिए, इनसे बातचीत करिए।
क्या कह रहे हैं आंकड़े?
ये आंकड़े कह रहे हैं कि मैं क्यों नहीं हूं इस विकास के नक्शे में, मैं कहां हूं? क्या ये आंकड़ों आंकड़ों के, के साथ ये संवाद मेरे देश के प्रधानमंत्री, सत्ता शीर्ष पर बैठे लोगों को नहीं करना चाहिए?
ये क्या महिला आरक्षण का तोड़ है या हिंदुत्व का तोड़ है?
देखिए, महिला आरक्षण तो एक तरह से मैं कहता हूँ इससे बड़ा फ्रॉड इंडियन पॉलिटिकल हिस्ट्री में हुआ नहीं। जिस दिन मैंने सुना कि महामहिम ने साइन किया है, नॉर्मली जब कोई बिल कानून बनता है तो उस पर लिखा रहता है विथ इफेक्ट फ्रॉम। इस बिल में क्या लिखा होगा? चौबीस तो है नहीं, उनतीस not sure, चौंतीस देखेंगे, उनचालीस what to से।
जी। जी।
मैं ये कह रहा हूं कि इतनी सारे उसमें if but besides हैं, इतने सारे एडवर्ब्स लगे हुए हैं कि उसकी उसकी पूरी प्रासंगिकता ही खत्म हो रही है। तो ये काट वाट नहीं है, ये लॉन्ग ओवरड्यू था, आज से नहीं। इमेजिन करिए thirty one was the last.
जी।
जो समाज जातियों में बटा हुआ है उसको यही नहीं पता कि कौन सी जाति कितनी है।
यानी कि भागीदारी, हिस्सेदारी,
भागीदारी, हिस्सेदारी, विजिबलाइजेशन। छोटी आबादी है लेकिन विजिबल ज्यादा है, क्योंकि हर चीज पे आप हैं तो आप दिखते हैं, आप शोर मचाते हैं, आप सुने जाते हैं, तो लगता था कि बड़ी आबादी है। कई सारे मिथक टूट गए इसी बहाने।
जी। अब बिहार सरकार का अगला कदम क्या रहेगा?
देखिए, अव्वल मैं सरकार में नहीं हूं, लेकिन ये आंकड़े आए हैं तो आंकड़े ड्राइंग रूम में टेबल पर रखने के लिए तो आए नहीं,
तो फिर के
इनको सजा के तो रखना नहीं है गुलदस्ते में। ये मैंने कहा ना, इन आंकड़ों से संवाद सरकार भी कर रही है, शुरू हो चुका है, वो संवाद करेगी, बिना विवाद के निर्णय होंगे और वो निर्णय एक बेहतर समावेशी संवेदनशील समाज बनाने की बुनियाद पर नहीं शुरू होगी।
आरक्षण की अभी लिमिट बढ़ेगी?
वो एक मसला है छोटा सा, लोग उसी में उलझ जाते हैं।
जी।
वो तो बहुत लॉजिकल सा दिखता है क्योंकि सीलिंग अब है नहीं, लेकिन उसके अलावा गवर्नमेंट प्रोग्राम्स हैं।
जी।
आप कितनी सारी चीजें प्रमोट कर सकते हैं कि लोग एंटरप्रेन्योर बन के निकले। क्योंकि देखिए, सड़क, बिजली के अलावा काफी सारी चीजें महत्वपूर्ण हिस्सेदारी भागीदारी के नक्शे पे, वो सारी चीजें एक टाइमलाइन के अंदर एक एक करके की जाएंगी।
Including political representation.
Of course yes, वो तो आंकड़े खुद मांग लेंगे, अब कोई छुपा नहीं सकता उन आंकड़ों को।
तो ये टेबल हो जाएंगे असेंबली में?
देखिए, पब्लिक डोमेन में तो आ ही गया, पब्लिक ऑल ऑल पार्टी की मीटिंग भी हो गई है और जहाँ तक मेरी सूचना है डेढ़ महीने पौने दो महीने के अंदर जो इसका इकोनॉमिक फाइबर है जो इसके अंदर का, वो भी सामने आ जाएगा।
जी। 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 बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए Manoj Jha.
Thank you.
आपने सुनी Manoj Jha जी की बातें। अब आगे देखते हैं बिहार की सरकार और बाकी देश में इस सर्वे का क्या असर पड़ता है और अगले साल के शायद चुनाव पे भी। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए बहुत शुक्रिया।